हेलो दोस्तों अभी हम ट्रांस्पोटेशन इंजिनियरिंग फोर्ट सेम एस्वी टीए के प्रीविएस येर कोईशन डिसकस करने जा रहे हैं तो आप लोग घ्यान से सुनिये तो हमारा फर्स्ट कोईशन है पहले हम लोग समझते हैं कि विंग वाल क्या होता है तो आप लोग इस फीगर को ध्यान से सुनिये ध्यान से देखिए यह हमारा कोई कलवाट है यहां पर ब्रीज भी हो सकता है तो जो अर्थ एस्ट्रेक्चर को रिटेन करके रखता है उसे हम लोग विंग वाल बोलते हैं अब हम लोग ब्रीज का कुछ कमपोनेंट देखते हैं इससे आप लोगों को किलियर हो जाएगा कि विंग वाल क्या होता है यह आप लोगों का के शीघर है टिपिकल कमपोनेंट ऑफ ब्रीज जिसमें के आप देख सकते हैं यहां पर उँग वाल है यह आपका एबप्सक्ति है यह का कम्पोनेंट है यह इंटर्मीडियट फानडेशन होता है उसे हम passion artists तो देखते हैं इसका डिफिनीशन क्या होता है वीग वाल इट इज रिटेनिंग वाल यह क्या है रिटेनिंग वाल है constructed to retain the earth work of approach embankment behind abartment abartment के बाद जो earth work को retain करके रखता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं wing wall का बोलते हैं यह straight wing wall भी हो सकता है return wing wall भी हो सकता है और एक होता है splayed wing wall तीन टाइप का wing wall होता है तो wing wall एक तरह का retaining structure है जो earth work को retain करके रखता है तो देखते हैं wing wall का function क्या है a wing wall has mainly performed the following two function to provide a smooth entry into the bridge site जो जब भी हम bridge site पे enter करेंगे तो smooth entry देगा to support and protect the embankment embankment को support और protect करेगा किसी भी तरीका किसी भी तरीका से fail होने से बचाएगा क्योंकि एक wall provide करते हैं हम लोग उसके पीछे earth work वगेरा होता है जिससे ये support बना रहेगा जिससे structure fail ना हो तो ये हम लोग लिख सकते हैं अगर आप लोगों को चार नंबर में पूछेगा तो ये दोनों point लिख सकते हैं तो देखते हैं कि wing wall कितना type का होता है तो wing wall आर आप following three types एक होता है straight wing wall ये आपका abotment है और इसी के straight में जो हम wall बनाएंगे उसे हम लोग बोलेंगे straight wing wall अब दूसरा है split wing wall ये 45 degree पे बनाता है abotment के उसे हम लोग split wing wall बोलेंगे ये आपका bridge का abotment है abotment क्या होता है ये bridge है तो सबसे last portion in foundation जो होता है उसे हम लोग abotment बोलेंगे ये आपको component of bridge में clearly mentioned है और तीसरा है return wing wall ये भी abotment है और इसके 90 degree पे जो मनाता है उसे हम लोग बोलते है return wing wall तो सबसे पहले हम लोग ये देखे कि wing wall होता क्या है तो wing wall earth work को retain करता है ये आप लोगों का figure है component of bridge है देख लीजिए ये abotment है और ये आपका wing wall है ये wall provide करता है ताकि earth retain हो सके यहां road level है यहां से entry होता है vehicle का इसे हम लोग middle में जो foundation होता है उसे हम लोग peer बोलते है ये abotment होता है last में इसके बाद होता है wing wall तो wing wall या retaining wall ही है जो earth structure को retain करता है तो bridge के case में उसे हम लोग wing wall बोल देते हैं तो wing wall का function क्या है क्या खाम करता है तो provide a smooth entry into the bridge site और support and protect the embankment और कितना types का होता है straight wing wall अगर abotment के 90 straight होगा abotment से straight होगा उसे हम लोग बोलेंगे straight straight wing wall अगर यह 90 डिगरी पे होगा तो उसे हम लोग का 90 डिगरी पे जो विंग वाल होता है उसे हम लोग बोलेंगे return विंग वाल तो विंग वाल तीन टाइप्स का होता है और तीनों टाइप्स का आप लोग यह वाला का फीगर देख लिए इस्ट्रेट विंग वाल और स्प्लेट विंग वाल जब 45 डिगरी पे होगा और 90 डिगरी पे जब होगा उसे हम लोग बोलेंगे return विंग वाल तो यह आप लोगों का फीगर है विंग वाल का विंग वाल यह अर्थ वर को retain कर रहा है बहुत लोगों का confusion रहता है कि सर कलवाट और ब्रीज में क्या difference है basically यह span का जो difference होता है उसके अधार पे हम लोग divide करते हैं कि कौन सा कलवाट है और कौन सा ब्रीज है तो आप लोग यह देखिए अगर span length 8 meter से कम होगा तो इसे हम लोग कलवाट बोलेंगे अगर 8 meter 8 meter to 30 meter होगा उसे हम लोग minor ब्रीज बोलेंगे अगर greater than 30 meter होगा तो उसे हम लोग major bridge बोलेंगे अगर span greater than 120 meter होगा तो उसे हम लोग long span bridge बोलेंगे तो इसे आप लोग धियान में रखिए यह भी objective में पूछ सकता है 8 meter से कम अगर length होगा span का उसे हम लोग कलवाट के category में रखेंगे minor bridge 8 meter to 30 meter minor bridge greater than 30 meter major bridge और greater than 120 meter उसे हम लोग long span bridge बोलेंगे सबसे पहले हम लोग देखते हैं फॉन्डेशन का टाइप तो इसमें हम लोगों के पास दो टाइप का फॉन्डेशन है सेलो फॉन्डेशन और दीप फॉन्डेशन सेलो फॉन्डेशन के अंदर आता है राफ्ट या मैट और फूटिंग दो टाइप का फूटिंग के अंदर आता है आपका isolated footing combined footing strip strap spread तो यह आप लोगों का तो इस अब्जेक्टिव का अंतर क्या हो जाएगा इस्प्रेट फॉंडेशन इजे टाइप आफ सैलो फॉंडेशन क्योंकि सैलो के अंदर ही अब देखते हैं डीफ फॉंडेशन के अंदर आता है पाइल या कैशन या कॉफर डैंप तो देखते हैं स्प्रेट फॉंटिंग क्या होता है सारा लोड जो है कॉलम का सारा लोड होगा डिस्टिब्यूट हो जाएगा इवेंली इस कंक्रीट फॉंडेशन पे तो उसे हम लेंगे किस फीगर को आप लोग घ्यानते देखिए और स्ट्राप फॉंटिंग वह ता है दो आइसोलेटेड के बीच में एक strap beam होता है, strap इसे simply act as a connecting beam, उसे हम लोग strap footing बोलेंगे, ये strap beam से connected है, उसे हम लोग strap footing बोलेंगे, strip footing क्या होता है, strip होता है, जिसका length इसके width के compare में बहुत ही जैदा large हो, उसे हम लोग strip footing बोलेंगे, इस figure को आप लोग धियान से देखिए, इसका length होगा, इसके width के compare में बहुत ही जैदा large है, उसे हम लोग strip, ये bearing wall जो wall होता है, हम लोग उसका बहुत जैदा lengthwise होता है, उसे हम लोग strip footing बोलेंगे, bearing wall को यहाँ पर distribute कर देगा, और ये raft या mat footing है, जो कि raft या mat की तरह बनाया, यहाँ पर concrete का जाल बिछा हुआ है, और ये सब column है, पूरे area में हम लोग इस footing को बनाते हैं, combined footing, यह आपका rectangular combined footing है, trapezoidal combined footing है, यह plant है और यह आपका cross section है, तो बस यह basic ध्यान में रखिए कि footing, shallow footing और deep foundation, shallow में 2 हो जाएगा, raft mat या footing, footing में 4 आ जाएगा, isolated, combined, strip, strap और spread, आप लोगों को अगर PDF चाहिए तो message, comment box में message कीजिए, और अपना number provide कीजिए, third question है, एप पीर हीजे, support of a bridge, तो जब भी bridge का question है, हम लोग एक, उसका component देखेंगे की क्या सब होता है, यह देखिए, यह आपका peer है, तो जो की, जो सबसे end में होता है, उसे हम लोग abartment बोलते हैं, तो जो middle में होगा, उसे हम लोग peer बोलेंगे, तो इसका answer क्या हो जाएगा, एप पीर हीजे, intermediate support of a bridge, इंड में क्या होता है, इंड में होता है आपका abartment होता है, इंड में abartment होता है, नेक्स्ट question है, which of the following is a component of a bridge, abartment सबसे end में जो होता है, उसे हम लोग abartment बोलेंगे, wing wall जो earthwork को retain करके रखता है, approach, जब bridge में हम approach करते हैं, तो उस समय जो retain करता है, उसे हम लोग wing wall बोलेंगे, peer intermediate support होता है, उसे हम लोग peer बोलेंगे, तो इस question का answer क्या जाएगा, which of the following is a component of a bridge, ये तीनों ही component of a bridge हो जाएगा, तो all of the above, एक बारा और आप लोग component of the bridge का figure देख लीजिए, ये peer है, ये abartment है, wing wall, back wall, approach slab, deck slab, curve, expansion joint, hand rail, parapet wall, इससे bearing से नीचे जो structure होता है, उसे हम लोग sub structure बोलते हैं, और bearing के उपर जो structure होता है, उसे super structure बोलते हैं, abartment क्या होता है, the end support of a super structure, end support होता है, super structure of a bridge are called abartment, जो end में support करता है, किसी भी bridge को, उसे हम लोग क्या बोलेंगे, abartment भोलेंगे, ये flat भी हो सकता है, या arch भी हो सकता है, flat मतलब, सीधे step का भी हो सकता है, या arch बना भी, arch के जैसा भी हो सकता है, they transmit the load from the super structure of a bridge to the foundation, super structure के load को कहां transmit करता है, foundation तक transmit करता है, भेजता है, the depth of the abartment should be adopted based on calculation, calculation करके हम लोग इसका depth निकालते हैं, next question है, which of the following is a permanent bridge, तो permanent bridge का answer हो जाएगा, कलवर्ट, तो हम लोग इसमें देखते हैं, तो इसका answer हो जाएगा, कलवर्ट, permanent small bridge, pipe कलवर्ट, box कलवर्ट, यह सब permanent bridge है, और temporary bridge में आ जाएगा आपका, timber bridge, causeway, steel bridge, movable type, floating bridge, तो यह दियान में रखिए, हम लोग पहले types of bridge देखते हैं, कि क्या होता है, classification of bridge, तो हम लोग function के base पे भी bridge को classify कर सकते हैं, railway, highway, footbridge, aquaduct, material के basis पे भी, हम लोग classify कर सकते हैं, life span के basis पे भी हम लोग classify कर सकते हैं, तो यह point आप लोग भ्यांग में रखिए, bridge देखिए, classification of the bridge में भी, done as flow, permanent, temporary, permanent में big a small, temporary में temporary fix or movable bridge, according to the material of the construction, किस material से बना होता है, उसके basis पे भी हम लोग classify कर सकते हैं, timber bridge, missionary bridge, steel bridge, RTC bridge, यह सब classification of the bridge है, permanent या small bridge, temporary bridge, तो यह सब theory question का portion हो जाएगा, जो चार नंबर ये छिये नंबर में पूस सकता है, अगर कोई भी दिक्कत हो, किसी related, किसी topic के related आप लोग पढ़ना चाहते हैं, तो comment box में लिखिए, next video उसी पे बनेगा, thank you.